नमस्कार साथियों, Jobs Target यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको ctet hindi pedagogy के ऐसे 15 क्वेश्चंस करवाऊंगा, 15 क्वेश्चंस करवाऊंगा, उससे बाहर सीटेट के एग्जाम में कुछ भी नहीं आएगा। ठीक है, अगर आप लोगों ने ये 15 क्वेश्चन कर लिए, इन्हीं को घुमा फिरा के एग्जामिनर नए प्रश्न बनाएगा, इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं बनाएगा भाई। ठीक है, मेरा खुद 2-3 साल का एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लग रहा हूँ। तो वीडियो अगर पसंद आए तो भाई लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दिया करो, आप लोग शेयर नहीं करते। तो शुरू करते हैं हिंदी पेडागोजी को। पहला प्रश्न है, भाषा कौशल के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, सबसे पहले तो हम जान लेते हैं भाषा कौशल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, लैंग्वेज स्किल्स। ठीक है, तो इसमें पूछे भाई कौन सा कथन सही नहीं है, तो पहले हम जान लेते हैं भाषा कौशल के क्या कुछ क्या सिस्टम होता है। भाषा कौशल का पहला पद होता है ना, वो होता है सुनना। ठीक है, भाषा कौशल के कुल मिलाकर 4 पद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? सुनना, जिसको श्रवण कौशल बोलते हैं, सुनने का कौशल। ठीक है, ये आपको कई बार मतलब कि कंफ्यूजन पैदा करने के लिए ये भी दे देगा भाई भाषा कौशल का पहला पद कौन सा होता है। ठीक है, तो आप लोगों को क्या बताना है, ऑप्शन में आपको दिया मिल जाएगा श्रवण कौशल। ठीक है, तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे भाई श्रवण कौशल तो कभी पढ़ा ही नहीं था, तो सुनने को ही श्रवण कौशल बोलते हैं। ठीक है साथियों, और इसके 4 पद होते हैं। पहला पद सुनना, दूसरा बोलना, तीसरा पढ़ना और चौथा लिखना। ठीक है साथियों, तो ये 4 पद होते हैं। कौन कौन से? सुनना, दूसरा बोलना, फिर पढ़ना और फिर लिखना। ये 4 पद होते हैं साथियों, इन्हीं को घुमा फिरा के दे सकता है आपको एग्जामिनर। ठीक है साथियों, जैसे कि सुनने को श्रवण कौशल दे देगा, बोलने को वाचन कौशल दे देगा, पढ़ने को पाठन कौशल और लिखने को लेखन कौशल दे के आपको कंफ्यूज कर सकता है। ठीक है साथियों, तो ये 4 कौशल होते हैं भाषा कौशल के। अब इसने पूछा भाई इसके संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। चलिए पढ़ते हैं एक एक करके। भाषा कौशल एक क्रम में ही अर्जित किए जाते हैं, ये तो सही है, भाषा कौशल सारे एक क्रम में ही अर्जित किए जाते हैं, जैसे पहले सु-, पहले सुनना, फिर बोलना, फिर फिर पढ़ना और फिर लिखना। ठीक है, दूसरा है भाषा कौशल एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, बिल्कुल करते हैं भाई। ठीक है, अगला भाषा कौशल एक दूसरे से संबंधित हैं, हैं भाई संबंधित हैं। और चौथा है भाषा कौशल एक क्रम में अर्जित नहीं नहीं किए जाते, तो ये गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। भाषा कौशल के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा, भाषा कौशल एक क्रम में अर्जित नहीं किए जाते। ठीक है साथियों, और कई बार प्रश्न ये भी आता है इसी से रिलेटेड कि इनमें से कौन सा अभिव्यक्तात्मक कौशल है, ये दोनों से मैंने आपको प्रश्न करवाए हैं, इनमें से कौन सा अभिव्यक्तात्मक ठीक है, अभिव्यक्तात्मक कौशल है, ये प्रश्न पूछा जाता है भाई घुमा फिरा के। ठीक है, तो अभिव्यक्तात्मक का मतलब वो कौशल जिसके अंदर आप अपने भावों को अभिव्यक्त करते हो, यानी किसी के सामने प्रस्तुत करते हो, तो वो कौशल कौन सा होता है? बोलना और लिखना। अभिव्यक्तात्मक कौशल कौन सा होगा? बोलना और लिखना। बोल के और लिख के तो आप अपने भाव दूसरे के सामने अभिव्यक्त कर सकते हो, प्रकट कर सकते हो। ठीक है, ये भी आ जाता है भाई इनमें से कौन सा अभिव्यक्तात्मक कौशल है। और कई बार प्रश्न ये भी आ जाता है साथियों, ग्रहणात्मक कौशल कौन सा है? एक अभिव्यक्ता अभिव्यक्तात्मक और एक है ग्रहणात्मक। ग्रहणात्मक का मतलब ग्रहण करना, लेना। ठीक है, ग्रहणात्मक कौशल वो पहले वाले दो, सुनना और पढ़ना। ठीक है साथियों, तो सुनना और पढ़ना ग्रहणात्मक कौशल, और बोलना और लिखना श्रवण कौशल। और कुल कितने होते हैं? चार होते हैं, श्रवण कौशल, वाचन कौशल, पाठन कौशल और लेखन कौशल। तो ये आपका लगभग लगभग एक पार्ट कंप्लीट हो गया इस चीज के क्वेश्चन से। ठीक है साथियों, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ये बताना है भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं। पहले हम जान लेते हैं भाषा अर्जन और भाषा अधिगम होते क्या हैं। ठीक है, भाषा अर्जन तो होता है लैंग्वेज एको एक्विजिशन, ठीक है, मतलब कि भाषा को ग्रहण करना। भाषा अधिगम होता है लैंग्वेज लर्निंग, यानी कि भाषा को लर्न करना, सीखना। ठीक है, इसमें ये पूछा भाई कौन सा कथन सही नहीं है, तो प्रश्न एक एक करके ऑप्शन पढ़ते हैं। सांस्कृतिक विभिन्नता भाषा अर्जन और भाषा अधिगम को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारक है। सांस्कृतिक मतलब अलग अलग समाज की विभिन्नता है, वो भाषा अर्जन और भाषा अधिगम को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारक है। सही है भाई ये तो, ठीक है। दूसरा, भाषा अर्जन में विभिन्न संकल्पनाएं मातृभाषा में बनती हैं। जैसे कि अगर आप किसी के विषय में भी कुछ भी अगर आप धारणा लगाते हो तो वो आप अपनी मातृभाषा के अंदर बनाओगे, वो जो धारणा होती है। ठीक है साथियों, भाषा अर्जन मेनली होता क्या है? भाषा अर्जन तो जैसे ये होता है, जैसे अब आप लोग हिंदी बोलते हो, हिंदी आप लोगों ने किसी से नहीं सीखी है। ठीक है साथियों, जैसे आप अपने पर्यावरण में रहे हो, वातावरण में रहे हो, वहीं से आप लोगों को हिंदी बोलनी आई। आपके आसपास में लोग हिंदी बोलते थे तो इसलिए आपको हिंदी बोलनी आएगी, अपने आप आई है, आपने किसी से सीखी नहीं है। जैसे कि आपने ना ही तो कोई उसकी बुक खरीदी भाई मुझे हिंदी सीखनी है, ना ही आपको किसी ने बोर्ड पे सिखाया भाई इस सेंटेंस को ऐसे याद करो। ठीक है, तो होता है भाषा अर्जन। और भाषा अधिगम कैसे होता है? जैसे अब हमें इंग्लिश लैंग्वेज सीखनी है तो हम बुकों से सीखते हैं, हमें टीचर सिखाते हैं इंग्लिश बोलना। ठीक है, वो होता है भाषा अधिगम यानी कि लैंग्वेज लर्निंग। तो अब ये पूछा भाषा अर्जन में विभिन्न संकल्पनाएं विधि विभिन्न संकल्पनाएं मातृभाषा में बनती हैं। ठीक है, जब भी, भी आप अपनी भाषा को मतलब अपने आप को आपको भाषा आती है तो जब भी आपको कोई धारणा लगानी है तो आप अपनी मातृभाषा में लगाते हो, तो ये भी सही हो जाएगा। तीसरा, भाषा अधिगम में कभी भी अनुवाद का सहारा नहीं लिया जाता, ये ऑप्शन गलत है भाई। भाषा अधिगम में अनुवाद का सहारा लिया जाता है।
अगला व्यक्ति आपको बोल के बताएगा, इंग्लिश को ट्रांसलेट भी करके दिखाएगा, तभी तो आपको इंग्लिश बोलनी आएगी। ठीक है साथियों, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और ऑप्शन नंबर डी भी देख लेते हैं, ये भी इसका सही है। भाषा अर्जन सहज और स्वाभाविक होता है, जबकि भाषा अधिगम प्रयासपूर्ण होता है। ठीक है, भाषा अर्जन तो आप अपने आप नेचुरल रूप से सीखते हो, लेकिन जो भाषा अधिगम होता है, ठीक है, वो प्रयासपूर्ण होता है, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं साथियों, बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाएं। देखो इसकी मैं आपको एक सिंपल सी ट्रिक बताता हूं इस क्वेश्चन की। जब भी, भी कोई ऐसा प्रश्न आ जाए मतलब बहुभाषिक कक्षा से संबंधित, ठीक है साथियों, तो इसके अंदर है ना ये आएगी, बाधाएं आएगी, जटिल होएगा, बाधित करती हैं, इस प्रकार के ऑप्शन आ जाए ना, उनको देख के ही काट देना। ठीक है, तो बहुभाषिक कक्षों कक्षा में बच्चों की भाषाएं भाषा सीखने की प्रक्रिया को बाधित करती हैं, बिल्कुल नहीं करती भाई। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, संसाधन के रूप में कार्य कर सकती हैं। ज़्यादा भाषा ज़्यादा भाषा के बच्चे हैं अगर एक ही कक्षा में, तो वो संसाधन के रूप में कार्य कर सकती हैं। ठीक है, बहुभाषा कक्षा में बच्चों की भाषाएं। ठीक है, आप एक जैसे कि एक किसी को पंजाबी आती है तो वो हिंदी वाले को भी अपनी पंजाबी सिखा सकता है बहुभाषिक कक्षा में। ठीक है, यानी कि बहुत सी भाषाएं बोलने वाले बच्चे। तो इसका सही और अगला ऑप्शन है साथियों इसका शिक्षक के लिए बेहद जटिल चुनौती, ये भी गलत हो जाएगा। आकलन की प्रक्रिया को बाधित करती है, ये भी गलत हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं साथियों, वीडियो को कंप्लीट देखना। चोम्स्की के अनुसार कौन सा कथन सही है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ये प्रश्न पूछा है चोम्स्की के अनुसार कौन सा कथन सही है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर ए, बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है। एकमात्र चोम्स्की ही ऐसा मनोवैज्ञानिक था जिसने ये बात कही थी बच्चों के अंदर भाषा सीखने की क्षमता होती है और जन्मजात होती है। ठीक है, बच्चे जन्म से ही अपने आप ही भाषा सीखते हैं नेचुरल रूप से, उन्हें किसी को सिखाने की जरूरत नहीं पड़ती। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं साथियों, समावेशी कक्षा में, समावेशी कक्षा का मतलब समझते होगे आप लोग, अलग अलग बच्चों वाली कक्षा में बच्चों की आवश्यकताओं को पूरा करने में भाषा शिक्षक के रूप में आपकी मुख्य जिम्मेदारी नहीं है। आपकी कौन सी मुख्य जिम्मेदारी नहीं है, ये प्रश्न पूछा है इसके अंदर। तो इसका सही आंसर चलो एक एक करके देखते हैं। पहला ऑप्शन है बच्चों की भाषा संबंधी अक्षमताओं की पहचान करना। ठीक है, ये तो आपकी आवश्यकता है, मुख्य आवश्यकता, तो ये तो सही है। दूसरा है बच्चों को विभिन्न प्रकार की दृश्य और श्रव्य सामग्री उपलब्ध कराना, ये भी सही है। दृश्य श्रव्य का मतलब देखने वाले और सुनने वाली सामग्री उपलब्ध कराना। अगला ऑप्शन है बच्चों का आकलन करते समय अति उदार बनना, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा भाई। ठीक है, ये आपकी मुख्य जिम्मेदारी नहीं होनी चाहिए। उदार बन सकते हो लेकिन अति उदार नहीं बन सकते आप। मतलब टेस्ट चेक कर रहे हो, फेल हो रहा है बच्चा, धक्के से पास कर दिया। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं साथियों हम। खालिस्तान भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार्य है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, ये प्रश्न पूछा है कौन सा भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार्य है। तो ऑप्शन नंबर ए लेखन भी, सुनना भी, अक्षर ज्ञान भी और संप्रेषण भी, चारों हैं, लेकिन अति महत्वपूर्ण पूछा है तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी संप्रेषण। संप्रेषण का मतलब क्या होता है? कम्युनिकेशन स्किल्स, यानी कि आपस में बातचीत करना, ठीक है, आप अपने दोस्त के साथ कैसे कम्युनिकेट कर रहे हो, ये भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार ये है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं साथियों, भाषा की पाठ्य पुस्तक में सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है। जो भाषा की पाठ्य पुस्तक होती है उसके अंदर सबसे महत्वपूर्ण पक्ष कौन सा होता है, ये प्रश्न पूछा है। ऑप्शन नंबर ए भी सही हो जाएगा, आकर्षक आकर्षक चित्र, पाठों का उद्देश्यपूर्ण चयन, बी भी सही है, लेकिन इसमें पूछा सबसे महत्वपूर्ण पक्ष, ये चारों के चारों सही हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है ऑप्शन नंबर बी पाठों का उद्देश्यपूर्ण चयन, ठीक है, मतलब बच्चों के हिसाब से पाठ चयन करने का उद्देश्य होना चाहिए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते साथियों, एक प्राथमिक शिक्षक के रूप में आप सतत और व्यापक आकलन करते समय किसे सर्वोपरि मानते हैं? ठीक है, आप अगर एक प्राइमरी शिक्षक हो तो आप सतत और व्यापक आकलन करते हो तो आप किसे सर्वोपरि मानते हैं? चार ऑप्शन दिए गए इसके अंदर से, ठीक है साथियों, तो आप लोग एक एक करके ऑप्शनों को पढ़ेंगे अपनी, ठीक है। कठिन शब्दों का श्रुत लेखन, नहीं, हम इसको सर्वोपरि नहीं मानते। अगला ऑप्शन है लिखित प्रश्न पत्र, इसको भी सर्वोपरि नहीं मानते। पाठ से देखकर सुलेख लिखना, इसको भी सर्वोपरि नहीं मानते। तो बचा कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर डी, बच्चों द्वारा विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग किया क्षमता, ठीक है, जो किया नहीं है भाषा प्रयोग की क्षमता आएगा, ठीक है, बच्चों द्वारा विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग की क्षमता होती है, इससे हम आकलन करते समय सर्वोपरि मानते हैं। भाई अलग अलग जगह पर बच्चा भाषा का प्रयोग कैसे करता है उससे हमें पता चलेगा भाई बच्चा भाषा को कितना सीखा है, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते साथियों, पाठ के अंत में अभ्यास और गतिविधियों का उद्देश्य खालिस्तान नहीं है। जो पाठ के अंत में अभ्यास और गतिविधियां आती हैं उनका उद्देश्य क्या नहीं है, यह प्रश्न पूछा गया साथियों इसका, ठीक है। तो इसका ऑप्शन एक एक करके देखते हैं। भाषा का विस्तार करना, ये तो है उसका उद्देश्य। अगला सृजनात्मकता का विकास करना, ये भी उसका उद्देश्य है। अगला है बच्चों को अभिव्यक्ति के अवसर प्रदान करना, ये भी उसका उद्देश्य है। ऑप्शन नंबर डी बच्चों के उत्तर सरलता से याद करवाना, ये इसका गलत हो जाएगा। प्रश्नों के उत्तर, सॉरी, प्रश्नों के उत्तर सरलता से याद करवाना, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। पाठ के अंत में अभ्यास और गतिविधियों का उद्देश्य है प्रश्नों के उत्तर सरलता से याद करवाना नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न है साथियों, भाषा में आकलन की प्रक्रिया, जो भाषा होती है उसके अंदर आकलन की प्रक्रिया कैसे होती है, ये प्रश्न पूछा है। तो एक एक करके ऑप्शन पढ़ते हैं। पहला, पाठ के अंत में दिए अभ्यासों के माध्यम से होती है, गलत है भाई। भाषा के आकलन की प्रक्रिया कब अभ्यास के प्रश्नों के माध्यम से होने लगी। अगला है ऑप्शन नंबर बी, सीखने सिखाने के दौरान भी चलती है, ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो भाषा में आकलन की प्रक्रिया हो सीखने सिखाने के दौरान भी चलती रहती है। जब आप बच्चे को पढ़ाते हो और बच्चा सीखता है तब भी आप बच्चे के अंदर भाषा का आकलन करते हैं।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं साथियों। आखिरी क्वेश्चन है डिस्थीमिया है। डिस्थीमिया क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक नंबर हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। डिस्थीमिया क्या होता है ये प्रश्न पूछा गया है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, गंभीर तनाव की अवस्था को डिस्थीमिया बोलते हैं, डिप्रेशन को डिस्थीमिया बोलते हैं साथियों, ठीक है। और ये भी आपको तीन ऑप्शनों की भी एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ क्या है ये। पठन विकार यानी पढ़ने में दिक्कत आना, शब्द जबलिंग विकार यानी कि गलत बोलना शब्दों को, ठीक है, जंप करना, शब्द कुछ और है उसको कुछ और पढ़ना, ठीक है। अगला लेखन विकार यानी कि लिखने में दिक्कत होना। तो ये थे साथियों हिंदी पैडागोजी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन। इनसे बार पेपर के अंदर कुछ नहीं आएगा, सीटेट का पेपर ऐसे रगड़ देना। धन्यवाद।